सब्सक्राइब कर लीजिए Rv चैनल को इस लाल बटन को दबा के, इसके साथ जो घंटी का निशान इसे भी दबा दिएगा ताकि नए स्मार्टफोन्स की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ रेडमी की तरफ से रेडमी का Note 9, जो अभी हाल ही में लॉन्च हुआ था। लेकिन दोस्तों ये मोबाइल मेरे पास Red Colour में है, जो लेटेस्ट कलर लॉन्च हुआ है। तो इस वीडियो में मैं इस मोबाइल की Unboxing करके आपको बताऊंगा इस मोबाइल में क्या-क्या कमियां हैं, क्या-क्या अच्छाइयां हैं और आपको ये Red Colour में लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा। तो दोस्तों बॉक्स आपको इसका कुछ इस तरीके से मिलता है। पीछे की तरफ आपको ये सारी स्पेसिफिकेशंस दी गई हैं, आप पढ़ सकते हैं। बाकी ऊपर की तरफ आपको बॉक्स के ऊपर रेट लिखा हुआ मिलता है इस पर चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का। तो ये आपको पंद्रह हज़ार की इस पर आपको एम आर पी मिलती है, लेकिन ये आपको ऑनलाइन बारह हज़ार में मिल जाएगा। चलिए देखते हैं बारह हज़ार में इसके साथ आपको क्या-क्या दिया गया है। तो जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं, सबसे पहले आपको रखा हुआ मिलता है एक मिनी बॉक्स, जिसमें आपको पीछे की तरफ लगा हुआ मिल जाता है एक सिम इजेक्टर टूल। अंदर रखे हुए मिल जाते हैं कुछ यूज़र मैनुअल इस तरीके से। बाकी आपको मिल जाता है ये नॉर्मल क्वालिटी में सिंपल ट्रांसपेरेंट बैक कवर, इसकी क्वालिटी नॉर्मल ही है। इसके बाद मिलता है मोबाइल, जो मेरे पास है Red Colour में। डिटेल लुक हम अभी देखेंगे, उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको दी गई है ये डेटा केबल। डेटा केबल की लेंथ और क्वालिटी दोनों बहुत ज़्यादा अच्छी हैं और इसके साथ आपको टाइप सी केबल दी गई है। तो डेटा केबल तो इसके साथ आपको बहुत अच्छे मिल जाती है। इसके बाद आपको आखिर में रखा हुआ मिल जाता है ये वाइट कलर में काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी वाला चार्जर। अब दोस्तों अच्छी चीज़ ये है, इस मोबाइल में आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी दिया गया है और एक साढ़े बाईस वाट का फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही मिल जाता है। तो चार्जर इसके साथ आपको बहुत अच्छा दिया गया है। ये सारा सामान आपको मिलता है रेडमी के Note 9 के साथ बारह हज़ार में। रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के कंटेंट्स आपको काफ़ी अच्छे ही दिए गए हैं, चार्जर भी काफ़ी अच्छा है और डेटा केबल की लेंथ और क्वालिटी दोनों अच्छी मिल जाती हैं और टाइप सी केबल भी है। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़ मोबाइल के डिज़ाइन के बारे में। तो दोस्तों इस मोबाइल का Red Colour आपको कुछ इस तरीके के लुक में मिलता है। आप देख सकते हैं लाइट की रिफ्लेक्शन इसके बैक पैनल पे बहुत ज़्यादा अच्छी लग रही है। Red Colour के अलावा भी आपको दूसरे कलर्स के इफेक्ट देखने को मिल जाते हैं इस मोबाइल के बैक पैनल पे। नीचे की तरफ से आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का शेड दिया गया है जो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। तो लुक वाइज तो डिज़ाइन इसका काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, लेकिन इसमें मुझे कमी ये लगी, इसमें आपको प्लास्टिक के टाइप का ही डिज़ाइन मिलता है, तो स्क्रैचेस बहुत ज़्यादा आसानी से आ जाते हैं। डिज़ाइन की क्वालिटी को लेकर मुझे इसमें कमी लगी, बाकी लुक वाइज डिज़ाइन बहुत अच्छा है। बात करें दोस्तों कैमरे के बारे में, तो पीछे की तरफ इसमें आपको चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है अड़तालीस मेगापिक्सल का, दूसरा आठ मेगापिक्सल का और बाकी के दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के। इसका फ्रंट कैमरा है तेरह मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस इसके अंदर आपको रेट के हिसाब से नॉर्मल मिल जाती है। मुझे थोड़ा सा वाइटिश इफेक्ट लगा इसके कैमरे के अंदर। बाकी दोस्तों फिंगरप्रिंट स्कैनर आपको बैक पैनल पे ही दिया गया है, कैमरे के ठीक नीचे। आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन। आपको इस मोबाइल का Red Colour कैसा लगा ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे काफ़ी पसंद आया, बस क्वालिटी को लेकर मुझे दिक्कत लगी, ग्लास डिज़ाइन होना चाहिए था। बात करें दोस्तों डिस्प्ले के बारे में, तो इसके अंदर आपको डिस्प्ले साइज़ मिलता है 6.53 इंचेस का। तो साढ़े छः इंच की डिस्प्ले दी गई है इसके अंदर आपको। डिस्प्ले साइज़ तो इसके अंदर आपको बहुत अच्छा मिल जाता है और इसके अंदर आपको मिलती है I P S full H D plus display. तो डिस्प्ले की क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी दी गई है। फिर भी डिस्प्ले के कलर्स एक्चुअल में कितने अच्छे हैं मैं आपको दिखा देता हूँ। उससे पहले बात करें दोस्तों यूज़र इंटरफेस के बारे में, तो यूज़र इंटरफेस कुछ इस तरीके से दिया गया है।
आप होम स्क्रीन पर ऐसे राइट साइड पर स्वाइप करेंगे, आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। होम स्क्रीन पे ही आपको सारी ऐप्स दी गई हैं। यूज़र इंटरफेस के अंदर मुझे ये मोबाइल नॉर्मल लगा, बाकी आपकी पसंद की बात है कि अंदर से Features आपको इसके कैसे लग रहे हैं। इसके अलावा दोस्तों इसकी डिस्प्ले की ब्राइटनेस बिल्कुल फुल करके मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ। डिस्प्ले की क्वालिटी इसके अंदर आपको कैसी दी गई है। बात करें डिज़ाइन के बारे में तो इसके अंदर आपको पंच होल कैमरे वाला डिज़ाइन मिलता है। डिस्प्ले के अंदर ही कैमरा है लेफ्ट साइड पर और डिस्प्ले के अंदर आपको एजिस बेजल्स भी काफ़ी कम दिए गए हैं। तो दोस्तों डिस्प्ले का डिज़ाइन भी और साइज़ भी इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छा मिल जाता है। कलर्स भी इसके अंदर आपको काफ़ी बढ़िया दिए गए हैं, लेकिन इसकी डिस्प्ले की जो ब्राइटनेस है वो मुझे थोड़ी सी कम लगी बाकी दूसरे मोबाइल्स के कंपेरिजन में जो रेडमी के आपको इस रेंज में देखने को मिलते हैं। बाकी दोस्तों इस मोबाइल का जो डिज़ाइन है साइडों से वो भी आपको कर्व्ड मिल जाता है, मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ग्रिप करने में ये मोबाइल काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है, इस चीज़ में ये मोबाइल काफ़ी बढ़िया है। लाइट्स का एंगल चेंज करके भी मैं आपको दिखा देता हूँ इसके बैक पैनल का डिज़ाइन कैसा है। बाकी दोस्तों लेफ्ट साइड से आप देखेंगे इस मोबाइल में आपको सिम की ट्रे दी गई है। अच्छी चीज़ ये है इसके अंदर आपको सिम की ट्रे ऐसे मिलती है जिसके अंदर आप दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं, ये इसमें खूबी है। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो charging port, speaker, mic, headphone jack दिया गया है, टाइप सी पोर्ट है। साइडों से इसकी बिल्ड क्वालिटी आपको नॉर्मली ही मिलती है। राइट साइड से आप देखेंगे तो वॉल्यूम के बटन, उसी के ठीक नीचे पावर का बटन, साइडों से डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा शाइनी है। ऊपर की तरफ से आप देखेंगे तो नॉइज़ कैंसिलेशन माइक और आईआर ब्लास्टर दिया गया है, तो इससे आपका एमआई रिमोट आराम से काम कर जाएगा। टीवी वगैरह आप इस मोबाइल से चला सकते हैं, इसमें काफ़ी अच्छी खूबी है। अब दोस्तों बारह हज़ार में इसके अंदर आपको मिलती है चार जी बी रैम, चौंसठ जी बी के इंटरनल स्टोरेज। रैम और स्टोरेज इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छी दी गई है और चौंसठ जी बी में से इसके अंदर आपको फ्री मेमोरी मिलती है उनचास जी बी के आसपास, तो इतनी स्टोरेज इसके अंदर आपको फ्री मिलती है। इसके अलावा दोस्तों अच्छी चीज़ यह है इसके अंदर आपको एंड्रॉयड का बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन दिया गया है, एंड्रॉयड टेन, वो मैं आपको दिखा देता हूँ, आप देख सकते हैं। इस चीज़ में भी ये मोबाइल काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। बात करूँ दोस्तों बैटरी के बारे में तो बैटरी इसके अंदर आपको दी गई है पाँच हज़ार बीस एम एच की। एक दिन का बैटरी बैकअप इस मोबाइल में आपको आराम से मिल जाता है। बैटरी के अंदर ये मोबाइल काफ़ी बढ़िया है। बाकी दोस्तों फास्ट चार्जर भी अच्छा दिया गया है, ये चीज़ भी काफ़ी अच्छी है। बात करें दोस्तों प्रोसेसर के बारे में तो इसके अंदर आपको मिलता है मीडियाटेक का जी एटी फाइव प्रोसेसर। अब देखिए अगर आप एक हैवी यूज़र भी हैं तो इस मोबाइल में आपको काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस देखने को मिलती है। प्रोसेसर के अंदर भी ये मोबाइल काफ़ी बढ़िया है। बाकी दोस्तों यहाँ पे आप ब्राइटनेस नोटिस कर सकते हैं इस मोबाइल की, हालांकि ब्राइटनेस बिल्कुल फुल है अभी भी, लेकिन मुझे थोड़ी सी डाउन ही लग रही है बाकी दूसरे मोबाइल्स के कंपैरिजन में। तो ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती हैं रेडमी के नोट नाइन में बारह हज़ार में। अब चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़, आपको इस मोबाइल को लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए। देखिए दोस्तों इस मोबाइल में कुछ कमियां भी हैं और कुछ चीज़ें इसकी बहुत ज़्यादा अच्छी हैं। तो देखिए मैटर सबसे पहले यही करता है कि जो आपकी मेन ज़रूरत की चीज़ है वो इस मोबाइल में कैसी है। तो अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का डिज़ाइन ज़्यादा, आपको डिस्प्ले का साइज़ अच्छा चाहिए, कलर्स आपको नॉर्मल चाहिए, तो ये मोबाइल आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। डिस्प्ले का साइज़ भी बहुत अच्छा है और डिज़ाइन तो बहुत ज़्यादा बढ़िया है, पंच होल कैमरे वाला डिज़ाइन दिया गया है जो ज़्यादा लेटेस्ट है। इसके अलावा दोस्तों कलर्स अगर आपको नॉर्मल ही चाहिए, ब्राइटनेस आपके लिए इतनी ज़्यादा मैटर नहीं करती, तो दोस्तों आप इस मोबाइल को ले सकते हैं। लेकिन अगर आपके लिए ब्राइटनेस बहुत ज़्यादा मैटर करती है तो आप स्किप कर सकते हैं इस मोबाइल को। और मेरे पर्सनल ओपिनियन में दोस्तों डिज़ाइन और डिस्प्ले के साइज़ से सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है डिस्प्ले की क्वालिटी, जिस चीज़ में मुझे ये मोबाइल थोड़ा सा डाउन लगा।
इसके अलावा दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का डिज़ाइन, आपको लुक वाइज डिज़ाइन अच्छा चाहिए तो ये मोबाइल आपके लिए Red Colour में बहुत ज़्यादा बढ़िया रहेगा। आप ये मोबाइल ले सकते हैं, बस बिना कवर के यूज़ मत करिएगा, क्योंकि मुझे इसकी दूसरी कमी ये लगी, इसमें ग्लास डिज़ाइन नहीं दिया गया। अगर ग्लास लुक होता गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन के साथ तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहता, क्योंकि इस पर स्क्रैचेस बहुत ज़्यादा आसानी से आ जाएंगे। इसके अलावा दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की बैटरी तो, तो ये मोबाइल आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा, आप ये मोबाइल ले सकते हैं। बैटरी भी इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छी दी गई है और फास्ट चार्जर भी बहुत अच्छा दिया गया है। इसके अलावा अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का प्रोसेसर, आप एक हैवी यूज़र हैं तो इस मोबाइल में आपको काफ़ी बढ़िया प्रोसेसर मिल जाता है। हैवी यूज़ के अंदर आपको दिक्कत नहीं होगी इसके अंदर। इसके अलावा दोस्तों आखिर में अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का कैमरा, तो कैमरे की परफॉर्मेंस मुझे इसके रेट के हिसाब से नॉर्मल लगी। आप नॉर्मल यूज़र हैं कैमरे को लेकर तो आपको दिक्कत नहीं आने वाली। तो इसमें चार खूबियाँ आपको बहुत अच्छी मिलती हैं। अगर आपको ये चार खूबियाँ ही चाहिए, आपके लिए यही चीज़ें मैटर करती हैं तो आप ये मोबाइल ले लीजिएगा। पहला, अच्छे डिस्प्ले का डिज़ाइन और साइज़, दूसरा अच्छा look wise design back side का, तीसरा इसके अंदर आपको प्रोसेसर बहुत अच्छा मिल जाता है और चौथा बैटरी अच्छी दी गई है फास्ट चार्जर के साथ। तो इन चार चीज़ों में तो ये मोबाइल बहुत बढ़िया है, लेकिन जिन चीज़ों में मुझे इस मोबाइल में कमी लगी वो दो चीज़ें दोस्तों ये हैं, एक तो इसमें ग्लास डिज़ाइन नहीं दिया गया, स्क्रैचेस बहुत ज़्यादा आसानी से आ जाएंगे। दूसरा इसकी डिस्प्ले की ब्राइटनेस मुझे थोड़ी सी डाउन लगी। ये दो चीज़ों में मुझे थोड़ी सी इसमें प्रॉब्लम लगी। अगर आपके लिए ये चीज़ें ही मैटर करती हैं, आपको ग्लास लुक चाहिए, इसी के साथ ब्राइटनेस आपको ज़्यादा चाहिए, तो आप इस मोबाइल को स्किप कर सकते हैं। इसकी कीमत को देखते हुए मुझे ये मोबाइल नॉर्मल लगा, ना बहुत ज़्यादा पसंद आया ना बहुत ज़्यादा बुरा है। दोस्तों ये मोबाइल मुझे नॉर्मल ही लगा। आप बताइएगा नीचे कमेंट करके आपको इस मोबाइल में क्या चीज़ अच्छी लगी और क्या कमी लगी, ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोज़ आप तक पहुँचते रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पर। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।